दोस्तों, जब एक युवा रैली की घोषणा मात्र से, कल तक तो सिर्फ घोषणा ही हुई थी ना, रैली तो आज हो रही है, सभा तो आज हो रही है, सिर्फ जब घोषणा मात्र से Modi ji पे ये असर पड़ता है, जब उनका सिस्टम थर थर कांपने लग जाता है सिर्फ घोषणा मात्र से, तो आप समझ लीजिए जिस दिन देश भर के युवा अपने भविष्य के लिए उनसे सवाल कर रहे होंगे, देश भर के युवा, जिस दिन देश भर के युवा उनसे रोजगार का हिसाब मांग रहे होंगे, उस दिन उनकी क्या हालत होने वाली है। और आज का ये कार्यक्रम आज का ये कार्यक्रम पुष्टि करता है कि दो हज़ार अठारह दो हज़ार अठारह तैयार हो रहा है अगर, तो एक बहुत बड़े युवा आंदोलन के लिए तैयार हो रहा है। दो हज़ार सत्रह में हमने देखा हमने देखा कि दशकों बाद देश के किसान एकजुट हुए।
पूछो ना Live है कि नहीं, मेरा फोन
आपने देखा ना, कई किसान संगठन थे जो एकजुट होकर किसानों के मुद्दे को जो नेशनल एजेंडा में लाने में कामयाब हुए हुए। जहां मंदसौर में किसानों पर गोली चली, पता नहीं कहां कहां किस किस तरह के अत्याचार हुए, फसल की कीमत नहीं मिली, किसानों की खुदकुशी लगातार दिन पर दिन बढ़ती गई। उसके बाद जो किसानों ने एकजुटता दिखाई, ऊर्जा दिखाया, जो संघर्ष दिखाया, दो हज़ार अठारह का साल, दो हज़ार सत्रह अगर किसानों के लिए था तो दो हज़ार अठारह जवानों के लिए है, युवाओं के लिए है।
पूछो है कि नहीं है?
दोस्तों, बचपन से जब जब देखिए जब जब मैं हिस्ट्री पढ़ता था तो मुझे एक बात का बड़ा अफसोस होता था। मुझे लगता है हम में से कई साथियों को यह अफसोस होता होगा।
अरे Live है कि नहीं बताइए, हाँ या ना?
जब जब भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के बारे में हम पढ़ते थे तो ये अक्सर लगता हुआ कि काश काश उस वक्त पैदा हुए होते। लगता था ये नहीं, कईयों को लगता होगा, काश उस वक्त पैदा लिए होते तो गांधी जी, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस के पीछे खड़े होते, उनके साथ लड़ रहे होते।
ठीक है ठीक है, छोड़ो Live नहीं, मैं आ रहा हूँ बाहर से, बाहर से
एक वो मौका था जिसके लिए अफसोस होता रहा हमेशा।
तुम यहीं रुको, मैं आ रहा हूँ, या तुम्हारा लंच ब्रेक लेके आ जाता हूँ मैं।
जो दूसरा अवसर था जब देश में आपातकाल लगा,
कन्हैया को रिकॉर्ड कर देना और जिग्नेश बोलेगा तो रिकॉर्ड करना।
ये अक्सर लगता था कि जब लोकतंत्र पे हमला हुआ, जब हमारी आजादी, स्वच्छंदता, स्वतंत्रता पे हमला हुआ, काश तब रहे होते तो जीने का मजा आता, अपनी जिंदगी को सार्थक कर लेते।
कुछ इंपॉर्टेंट हो तो इसको बता देना। आ रहा हूँ मैं, तुम्हारा लंच ब्रेक भी लेके आ जाऊंगा।
ये दो अवसर थे जो मुझे हमेशा लगा कि काश उस वक्त होते। लेकिन पिछले तीन साल में नरेंद्र Modi ji ने यह बता दिया है कि हम उतने बदकिस्मत नहीं है।
हम उतने बदकिस्मत नहीं है। अगर अंग्रेजों के समय पैदा न ले पाए, अगर आपातकाल के समय पैदा न ले पाए, तो आज हम यहाँ पे संसद मार्ग पे खड़े हैं। और आज का जो समय है, आप समझ लीजिए, अंग्रेजों के समय तो वो अंग्रेज थे, विदेशी थे, बाहर के लोग थे। आज ज्यादा खतरनाक है क्योंकि आज के जो लोग हैं ये तो हमारे अपने लोग हैं, है तो अपने लोग ही ना। आज का जो समय है वो आपातकाल से ज्यादा खतरनाक इसलिए है क्योंकि जब आपातकाल लगा तो किस बहाने लगाया इंदिरा गांधी ने? कहा कि इंटरनल डिस्टर्बेंस है। आज का जो माहौल है, कई साथियों ने अपनी बातचीत भी की, आज की सरकार इंटरनल डिस्टर्बेंस नहीं बताएगी। आज की सरकार हर दिन अपने मीडिया के माध्यम से बताती है ये तो पाकिस्तान से हो रहा है, ये तो चीन से हो रहा है, ये तो बाहर से, सब एक्सटर्नल है। तो आज के सरकार में वो नैतिकता भी नहीं है कि आपातकाल भी लगाए, अरे कुकर्म भी करे तो उसमें भी कुछ ईमानदारी हो, वो भी नहीं है। इसीलिए आज का समय ज्यादा मजेदार समय है जीने के लिए, अपनी जिंदगी को सार्थक बनाने के लिए। दोस्तों देखिए, अगर बनाना ही है जीवन को सार्थक, आज लड़के, आज संघर्ष करके, तो मुझे लगता है कि दो ब्रॉडली दो आधार है जिस पर काम करने की जरूरत है। एक, क्योंकि ये सत्ता में बैठे लोग जिनके मुखिया प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ji जो खेती कर रहे हैं जिस राजनीति की, उस राजनीति का जो आधार है, जो कोर है, वो है नफरत। नफरत ही है ना। तो सबसे पहले हमें ये ख्याल रखना है कि कुछ भी हो जाए, जो भी हो जाए, इनके विचार से लड़े, हम इनकी सत्ता से लड़े, इनको उखाड़ फेंके, लेकिन नफरत नहीं करना है। मैं रोज सुबह रोज रात खुद को बताता हूं कि मेरे लिए सबसे चैलेंजिंग यही है कि कैसे इनसे नफरत ना करूं। लेकिन यही अपने लिए एग्जामिनेशन है, यही अपनी परीक्षा है कि इन व्यक्तियों से नफरत नहीं करना है और इनको उखाड़ फेंकना है। दूसरी बात, जैसा मैंने बताया, पिछले साल हमारे देश भर के किसान कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेके पूर्वोत्तर तक एकजुट हुए। तो अब मौका है कि जो देश की जो युवा आबादी है, और आप समझिए अभी जो धरती पे जो मनुष्य की जो एवरेज एज है ना, वो साल दर साल बढ़ रही है। साल दर साल जो एवरेज एज ह्यूमैनिटी की है वो बढ़ रही है। भारत एक ऐसा देश है जहां की एवरेज एज साल दर साल कम हो रही है। कई डेवलप्ड कंट्रीज है, कई विकसित कंट्रीज है, जापान जैसे देश है जहां पे आप सड़कों पे घूमेंगे तो आपको ज्यादातर ज्यादातर बुजुर्ग लोग मिलेंगे सड़कों पर।
लेकिन भारत वो देश है जहां की बढ़ती आबादी का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा अंडर पैंतीस है और उस पैंसठ प्रतिशत हिस्से में एक एक लड़के से, एक एक लड़की से, एक एक वंचित, एक एक गांव के, शहर के लोगों से बात कर लीजिए, उन सब के लिए एक ही मुद्दा है, वो है पढ़ाई तो कर रहे हैं, पढ़ाई तो हो गई, लेकिन पढ़ाई के बाद काम क्या मिलेगा, रोजगार क्या मिलेगा। तो इस वक्त जो सबसे बड़ा मुद्दा है और जिसकी तैयारी, जिसका बिगुल आज इस मंच से फूका जा चुका है, और मैं कहूंगा आज इस मंच से ही नहीं, गुजरात चुनाव में बड़गांव विधानसभा में जिसका बिगुल फूक दिया गया था, वो था युवाओं की एकजुटता का, वो था रोजगार के मुद्दे पर एक बड़े संघर्ष का। इसके लिए आप सब तैयार हो जाइए और हम सब मिलके इस सरकार को, जिसको दो हज़ार चौदह में देश के ज्यादातर युवाओं ने साथ दिया था, तभी ये सरकार में है, इनको ये समझाना है और इनको ये संदेश देना है कि जिन लोगों ने आपको सत्ता में पहुंचाया वही लोग आपको कान पकड़ के सिंहासन से नीचे आराम से उतार सकते हैं। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, ज्यादा समय नहीं लूंगा, अपने कई साथी हैं, तो बस एक नारा आपके साथ लगाना चाहता हूं, लड़ेंगे लड़ेंगे लड़ेंगे। धन्यवाद साथियों।